हवा में सफर करने का सबसे आसान तरीका जेट एरो प्लेंस आज हम बड़ी आसानी से एक जगह से दुसरी जगह जाते हैं नौर्थ पोल तक ट्रैवल कर सकते हैं हम आजारों किलिमेटर का सफर तैक कर सकते हैं ये साव इन जेट इंजिन्स की बदॉलत हुआ पर इसे बनाने में बहुत मेहनत और सूच की जरूरत बड़ी थी सन 1903 में राइट ब्रदर्स के प्लेन में प्रपेलेस की मदर से हवा को पिछे ढखेल कर प्लेन को आगे उड़ाया जाता था जब पहली बार राइट ब्रदर्स ने प्लेन बनाया था तो उन्हें एक ऐसा इंजन चाहिए था जो हलके होने के साथ साथ इतना ताकत और भी हो जो खुद के वजन के साथ साथ एक आदमी का वजन उठा सके हलकी हमारे पास दूसरे इंजन थे भाप से चलने वाले इंजन जिनमें ताकत तो थी पर ये बहुत भारी थे एक भाप के इंजन को चलने के लिए एक बड़े से बॉयलर और एक पानी की टंकी की ज़रूरत बरती थी पर राइट ब्रदर्स को कोई ऐसा इंजन चाहिए था जो हलका हो और साथ इसाथ जादा पावर जनरेट कर सके पर एक प्रॉब्लम थी मार्किट में कोई ऐसा इंजन था ही नहीं तो उन्होंने क्या किया खुद इंजन बनाया इतियाफ ने पहला पेट्रोल इंजन बना जो खुद को और एक इंसान को हवा में उठाने के काबिल था लेकिन उन्होंने बनाय कैसे पेट्रोल इंजन पेट्रोल इंजन में सिलेंडर्स लगे होते हैं राइट बर्दस ने चार्ट सिलेंडर को एक कतार में रखा था हवा और फ्यूल का मिक्सर कार्बरेटर के जर्ये सिलेंडर में जाता है और इस मिक्स फ्यूल को एक पिश्टन दबाता है, फिर एक स्पार्क प्लग इसे जला देता है, जिससे एक भी स्पोर्ट होता है, जो इन पिस्टन को उपर निचे करता है, और पिस्टन क्रैंक सैट को घुमाता है, इससे इंजिन काम करना शुरू कर देता है, इसके एक सीरे पर पंका लेगा ये और लिजिये तया इस इंजन ने फॉर्ष्ट वर्वार में सबसे तेज लडाकूवि मानों को उड़ाया था इसे घूमने वाला इंजन भी कहा जाता था क्योंकि इसके पंक्रे के साथ साथ सिलेंडर भी साथ में घूमते थे और यह वासे ठंड़ा होता था इसलिए हलका था इसे भारी पानी उचा उडान भर सकता था पर इसकी एक प्रॉब्लम थी ये इंजन बड़ी मुश्किल से चालू होता था और इन विमानों को इससे बड़ा नहीं बनाया जा सकता था अगर इससे बड़ा बनाते तो इसका बैलेंस भिगड़ जाता और ये ठीक से उड़ नहीं पाता और इसका फैंडरिक बेंस रेंशेनल ने किया था इसका वर्जन 295 किलोग्राम है जो राइट ब्रजेस के पहले इंजन से 3 गुना जादा है और 35 गुना जादा एनरजी जनरेट करता है दरसल ये इंजन रॉटरी इंजन का ग्रेड वर्जन है पर राटर इंजन और रेडियल इंजन में बहुत फर्क है राटर इंजन में पंका साथ में जुड़ा रहता था और ये पूरा हिस्सा घूमता था बिल्कुल इस तरह पर रेडियल इंजन में ऐसा नहीं होता था रेडियल इंजन में पंका सामने की तरफ रहता था और पूरा हिस्सा घूमता नहीं था ये इंजन हवा से ठंडा होता था जिससे ये काफी हलका था और इसका पूरा हिस्सा घूमता नहीं था इसलिए और बड़ा बनाया जा सकता था अखिर एक ऐसे इंजन का निर्माड हुआ जो खुद के साथ साथ देर सारे यात्रियों को भी उठाने के लायक था इन रेडियल इंजने सबसे बड़े विमान थे फ्लाइंग शिप्स जिने उड़ान नवकाएं कहते थे ये पानी पर लैंड करती थी ये उस समय के सबसे बड़े विमान थे जिनमें 50 आद्मियों को ले जाने की ताकत थी इन विमानों में फीचर्स के नाम पर सब कुछ था वाइन शॉप, स्लिपिंग हाउस, स्मोकिंग एरिया, पियानो, होटेल और भी बहुत कुछ और इनकी लैंडिंग श्ट्रिप पानी इस लिए थी, क्योंकि प्लेस बहुत बड़े थे और उनको लैंड करने के लिए लंबे चोड़े रनवे भी नहीं थे और पानी पर लैंड करना रनवे आपकी मनमर्जी के मताबिक लंबा हो सकता है पर सेकेंड वर्ल बार शुरू होने के बाद इन सब इमानों के दिन गिने चुने रहे गए थे इन इंजन में हैरत अंगेस बदलाव आया कैसे? पिसके ज़ज़गे ये है जेट इंजन, इसका निर्मार्ट फ्राइंक वीडल ने किया था राइट बरदस के बाद इंजन को नई उचाईओं तक ले जाने में सबसे बड़ा योगदान इनों नहीं दिया था ये जेट इंजन एक सिंपल तरीके पर काम करता है जेट इंजन जेट इंजन के बीच में एक रॉड रहती है और इसे एक स्पाक प्लक के जरीए जला दिया जाता है जिससे गर्म हवा थ्रष्ट के साथ पीछे के रास्ते से बाहर निकलती है और टाइबाइंग को घुमाने लगती है और टाइबाइंग कंप्रेसर को घुमाने लगता है वो आसपास चल रही हवा पर अपनी पकड नहीं बिठा पाता और ज्यादा रफ्तार होने पर पंगे ठीक से काम करना बंद कर देते हैं पुराने फिश्चन इंजन को हटा दिया गया और अब हर प्लेन में जेट इंजन का इस्तमाल होता है पहले प्लेन में चार जेट इंजन लगाए जाते थे और तीन और अब घटकर दो पर आ गए हैं ये इंजन इतने पावफूल और भरोसेमन्थ है कि अगर उरान के दावरान किसी एक इंजन में भी खरावी आती है तो प्लेन एक इंजन के साथ लैंड और टेक आउफ कर सकता है और कुछ इंजन तो साड़ी तीन साल से लगातार यूज हो रहे है इससे साबित होता है कि हमारे इंजिनियर इसे बनाने में इतनी कड़ी टेस्टिंग करते हैं इस पूरे चेट इंजन को उपर से नीचे तक हाथ से बनाया जाता है यहां कार बनाने वाली कंपनी की तरह रोबर्ट्स नहीं लगे रहते है इन साब इंजन को अलग-अलग हिस्सों में बनाया जाता है इन सारे इंजिन को अलग-अलग ग्रूप्स की टीम बनाती है वो भी हाथों से कमाल है न तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेट में बताओ अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो शेर कर दो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब को ले आज कर दो ना जाता है अजय कर दो ले आज कर दो ले आज कर दो शेर कर दो जा जाता है झाल झाल